आज के इस नहीं वीडियो में तो कैनेडा स्टूडेंट वीजा की रिजल्ट की सिचुएशन की बात करेंगे क्योंकि मैंने लास्ट वीग भी कहा था वीग के बाद मैं आपको बताऊंगा की सिचुएशन क्या है आज बात करेंगे रिजल्ट को लेके क्या सिचुएशन की बात करेंगे रिजल्ट को लेके रिजल्ट अभी भी आ रहे है जिहां PPR अभी भी आ रही है और सप्तमबर इंटेक की भी आ रही है कुछ बच्चे ऐसे मेरे नॉलजज में जिनकी क्लासी 7 सप्तमबर की आसपास है उनकी भी PPR अभी रिसेंट टाइम में जो है वो आई है क्योंकि उसके बाद ही निया एलवेट मान होना शुरू हो जाएगा जो मेरा मान है कि सप्तमबर के बाद सप्तमबर में कई बच्चों की 27 सप्तमबर के आसपास क्लासीज भी है उनके पास भी सफिशन थाइम बचा हुआ है कुछ बच्चे जिनकी 7 सप्तमबर के आसपास है तो यहां पे जिनकी आउनलाइन है आउनलाइन वालों के पास मैं कहूंगा कि अब ये वीक बचा है लास्ट अगर इस वीक में नहीं आया तो आउनलाइन वाले भी क्या करेंगे तो वैसे भी करना पड़ेगा क्योंकि अगर नहीं नहीं चुनका उनका तो मैं लास्ट वीडियो में बता चुका हम और लेडिए अब दौबारा से बताते हैं जिनकी कलासे सप्तमबर या यह नहीं से था आपने अभी तक रॉक्र नहीं तो जैसे लॉयलिस्ट कॉलेज कर रहा है बाकी भी कॉल्जी जैसे मैक्सिमम कॉलेज सिर्फ एक कॉलेज नहीं बाकी कॉल्जी भी है जो आपको डैफर्मेंट जैनरी देने से बना कर देंगे कि हमारे पास बढ़ चुका है और लेडी सो क्योंकि उसमें इस पर कुछ न दरा दिन भी इस तिन ले ले लेगी और अभी आपका ट्रैवल करना पॉसिबल नहीं है तो यह प्रैजिंट फिस नहीं है प्रैवल को लेकर भी मैं अलग वीडियो मुना दूंगे कच्छी निम्स है कि दुबई वाला रूट ओपन होता है तो यह कॉस्ट है वो दीचे आन है पेंडिंग वाले कहेंगे जी हमारा कब तक आजएगा छे मीने हो गए है कितना बर रिजल्ट आएगा तो देखिए इसका अंसर आज भी मेरे पास नहीं है कि आपका रिजल्ट कब आएगा रहे हैं नहीं आरे वो हम अपना पता सकते हैं क्योंकि हमारे भी कैसिस हैं लेक क्लास अफ्लाइबल है आपको भी तो डैफर करना पड़ेगा बात आती है कि डैफर मेंट का जो प्रूफ है वो कब अपलोड करें जो आपका कप अपलोड करें ऐसको अप अप्लोड करें थोड़ा सा वेट का है तो डेफरमेंट अपलोड करना हो आपकी इच्छ है लेकिन मैं रेक्मेंट करूँगा कि सब्टमबर के बाद तो 100% अपडेट कर दे मेरे पास कॉल आती है जी कंसल्टेट कह रहा है अपडेट नहीं करेंगे मैंने कुछा क्लास इसका पडेट करना है ओजा आपको सब्सक्राइब है तो आपको डेफिन पासिबeng कर चुकी है किते सब्सक्राइब पर का वीजा फिर आप वहां पहुंचेंगे consultant को तो कोई फरक नहीं है आप एक्स्ट्रा पैसे पे करके अपनी extension लेगे कि मेरे छे मिने का कोर्स रहता है मुझे extension दी जाए ये जमेल आपको पढ़ेगा इसमें कुछ ज्यादा चैलिज नहीं आता जिनके वीजा आ चुके हैं उनकी बात कर ले आपको डैफर करना पढ़ रहा होगा अगले September का क्योंकि अब अगर DLA चेंज करते हैं तो दोबारा सी वीजा लेना पढ़े और कोई alternative ही नहीं है अगर आप सोच रहे हैं कि मैं college चेंज कर लेता हूं तो वीजा दोबारा लेना पड़ेगा सो patience रखना पड़ेगा काफी बच्चों को महीं में जाना पड़ेगा मैं पहले बता देता हूं और बाकि क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाए कि बहुत चीजे हैं बहुत question है जो मैं आने वाली वीडियो में इस week में आपके answer provide करूँ क्योंकि अब picture clear हो चुकी है साथ सब्टमबर के काफी result pending रह चुके हैं सारे भी नहीं आने वाले अब definite में बहात आगे start हो जानी है full flash की class start हो चुकी है result का कोई अतापिता नहीं है तो क क्या करें एलो कब लगाएं क्या scenario तो उसके लिए मैंने जितना हो सके अब तक की update इस वीडियो में प्रवाइड कर दी हैं further update के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले मैं आने वाले वीडियो में और जो आपके question जो आप पूशेंगे उसका answer जुरूर प्रवाइड करूँग